Hey guys, let's cook with Suchita channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपको कच्चे आम से बनने वाली इंस्टेंट खट्टी मीठी अचार की रेसिपी बता रही हूँ। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक करिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर भी करिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि मैं कोई भी नया वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके आपको। इसके लिए मैं आधा किलो कच्चे आम ली हूँ। आम को मैं अच्छी तरह से धोकर पोंछ कर छील ली हूँ। देखिए इस तरह से छिलका उतार ली हूँ। एकदम कच्चा आम लेना है आपको। अब मैं इसे पीसेस में कट कर दे रही हूँ दोनों साइड से। मैं चाकू की मदद से दोनों साइड कट करके निकाल ली हूँ आम की पीसेस को। और इस तरह से दूर दूर मैं लंबाई में काट रही हूँ और थोड़ा थोड़ा गैप छोड़ करके इस तरह से स्क्वायर शेप देना है। बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है आम के टुकड़े को, नहीं तो पकाते समय ये पूरा गल जाएगा, इसीलिए थोड़ा बड़े बड़े पीसेस में रखना है। देखिए इस तरह से स्क्वायर शेप में मैं थोड़ा बड़ा बड़ा काट ली हूँ। जितना मैं आम ली हूँ उतना ही मैं गुड़ ली हूँ। अब एक कढ़ाई में मैं दो बड़ा चम्मच तेल डाल रही हूँ। तेल में मैं दालचीनी के टुकड़े डाल रही हूँ। छः सात मैं लौंग डाल रही हूँ इसमें। अब मैं इसमें कटा हुआ आम डाल दे रही हूँ। आम के टुकड़े डाल दे रही हूँ। इन सबको चला रही हूँ। मैं मीडियम फ्लेम पे ये सब पका रही हूँ आम को। फ्लेम को मीडियम ही रखना है। अब मैं इसमें एक चम्मच नमक डाल दे रही हूँ, एक छोटा चम्मच, और आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। इन सबको मैं मीडियम फ्लेम पे पका रही हूँ। हल्दी और नमक डाल के मैं अच्छी तरह से मिक्स कर ले रही हूँ। आप देख पा रहे होंगे आम पानी पूरा छोड़ दिया है।
और कलर भी चेंज होने लग गया है, ट्रांसलूसेंट हो गया है। इसी सब में गुड़ को डालना है। अब मैं गुड़ को डाल दे रही हूँ, ग्रेट किया हुआ गुड़ को। आप चाहे तो चीनी भी डाल सकते हैं इसकी जगह पे। गुड़ की मात्रा आप थोड़ा बढ़ा भी सकते हैं अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो। मैं इक्वल क्वांटिटी में डाली हूँ गुड़ को। देखिए तुरंत मेल्ट हो गया है गुड़। पानी का अगर आप यूज़ ना करें तो ये साल भर तक चलेगा आपका अचार। इसे अच्छे से 10-15 मिनट पकाना है स्लो फ्लेम पे। इसीलिए पीसेस बड़ी रखी थी मैं, नहीं तो छोटी कर देती तो एकदम गल जाता है इसमें। देखिए अच्छी तरह से पक रहा है, अचार हमारा रेडी होने लग गया है। बहुत अच्छा कलर आया है, देखिए। अब मैं गैस का फ्लेम बंद कर दे रही हूँ और हल्का ठंडा करके इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल दे रही हूँ, दो बड़ा चम्मच। मैं कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर डाली हूँ, इससे कलर काफ़ी अच्छा आएगा। आप चाहे तो तीखी वाली भी मिर्ची पाउडर डाल सकते हैं। इन सबको मिक्स कर ले रही हूँ अच्छी तरह से। अगर आप मिर्ची गरम में डालेंगे तो मिर्ची आपका जल जाएगा, इसीलिए ठंडा करके डालें। अब मैं एक छोटा चम्मच इसी समय भुना हुआ जीरा भी डाल दे रही हूँ। देखिए मैं जीरा पाउडर डाल रही हूँ। इन सबको भी मिक्स कर ले रही हूँ। अचार हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है खाने के लिए। आप देख पा रहे होंगे काफ़ी अच्छा अचार हमारा बना है और कलर भी बहुत बढ़िया आया है। बहुत टेस्टी लगता है ये अचार, बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आती है। आप इससे नमकीन पूरी के साथ भी खा सकते हैं, बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं।
आइए मैं आपको एक जार में निकाल करके दिखाती हूँ। मैं स्टेरलाइज किया हुआ जार ली हूँ कांच का, उसमें मैं निकाल ले रही हूँ। एकदम सूखी रहनी चाहिए जार, पानी नहीं रहनी चाहिए। मैं इसमें निकाल दी हूँ। देखिए काफ़ी टेस्टी लग रहा है अचार हमारा, बहुत अच्छा अचार हमारा बना है, खट्टा मीठा अचार बहुत ही इंस्टेंट बन जाता है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें अपने घर पर और अपने एक्सपीरियंस मुझसे शेयर करें। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये खट्टी मीठी अचार की रेसिपी कैसी लगी। प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें। Thank you.